आज ये थाउजेंड क्वेश्चन सीरीज़ का नाइन्थ पार्ट है, अभी तक ये आठ पार्ट बन चुके हैं, आप जाके देख सकते हैं। और अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि और बच्चों को भी हेल्प मिल सके। जो बच्चे government exams की तैयारी कर रहे हैं तो उनको भी काफ़ी हेल्प मिलेगी इससे, Previous Year Questions हैं। और लाइक करना, इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ आप लोग को पसंद आ रही है वीडियोज़ और अच्छी लग रही है, समझ में आ रहा है, आप याद कर रहे हैं, तो मैं और अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेकर आऊँगी और अच्छे ट्यूटोरियल्स लेकर आऊँगी। और अगर कोई भी डाउट होगा तो मुझे नीचे कमेंट करके पूछना, ठीक है, तो मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी जिसको भी बच्चों को डाउट होगा, या कोई सेशन रखूँगी मैं, उसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर करूँगी, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। The first question is the novel Chanakya which won the Sahitya Akademi Award in 2019 was in which language. देखो पहले तो ये बोला गया है जो चाणक्य के नॉवल था चाणक्य का, ठीक है, और उनको अवार्ड मिला है, साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है 2019 का, तो वो किस लैंग्वेज में है। देखो पहले सिर्फ क्या पूछते थे, अगर चाणक्य के नॉवल दे दी तो उनका ऑथर पूछ लेते थे या कोई ऑथर का नाम, उनकी बुक पूछ लेते थे। अब ये भी पूछा कि कौन सी लैंग्वेज में है ये, ठीक है, तो इसका ए ऑप्शन है आसामीज़ में है ये, ठीक। अब हम जानते हैं चाणक्य किसने लिखी, जयश्री गोस्वामी महंता ने लिखी है, ठीक। तो उनको क्या मिला है, साहित्य अकादमी अवार्ड इन 2019 का मिला है। ये तो आसामीज़ लैंग्वेज में मिला, ठीक है। अब मैं आपको वो बताती हूँ हिंदी और इंग्लिश में किसको मिला है। हिंदी में मिला है छीलते हुए अपने को, एक पोइट्री थी ये नंद किशोर आचार्य जी की, छीलते हुए अपने को, इनको मिला है साहित्य अकेडमी अवार्ड 2019। और इंग्लिश में किसको मिली, an era of darkness, Shashi Tharoor ji, ठीक है। मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बता रखा कि शशि थरूर जी की एक बुक है an era of darkness, even ये एग्जाम्स में भी आई हुई है शशि थरूर जी की बुक, ठीक है, तो ये आप याद कर लेना, इसको भी साहित्य अकेडमी अवार्ड 2019 मिला है, ठीक। So the next question is, in 1945 an allied conference decided the partition of Germany in four occupation zones. Where was that conference held? 1945 में, कब? 1945 में एक एलाइड कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, वो जर्मनी, उसमें बता बोला गया था कि जर्मनी के पार्ट्स कर देंगे फोर ऑक्यूपेशन जोन्स में, मतलब जर्मनी का पार्टीशन कर देंगे। तो क्वेश्चन है कि वो कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई थी, पहले हम जान लेते हैं वो कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई थी। वो हुई थी याल्टा में, ठीक है। और कब कब हुआ था वो सेशन, 1945 में। कब हुआ था, 1945 में हुआ था, ठीक। अब इसमें क्या हुआ था, जितने भी हमारे वो थे प्रेसिडेंट, जैसे प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स के Franklin, prime minister of United Kingdom के Winston Churchill and Joseph Stalin, वो मिले थे याल्टा में, क्रीमिया में है जो, वहाँ मिले थे, ठीक है। तीनों ने जर्मनी की हार और कब्जे की योजना बनाई थी इस मीटिंग में। तो वो एग्री हुए थे कि अगर जर्मनी के सरेंडर के बाद उसे चार जोन में डिवाइड कर देंगे और उसको अपना US, British, French and Soviet military forces द्वारा कंट्रोल किया जाएगा, ठीक है।
देखो कैसे डीप क्वेश्चन पूछे जाते हैं आईबी में कि पार्टीशन, पहले तो सिर्फ नाम पूछते कि पार्टीशन किस कौन सी कंट्री का हुआ था, लेकिन अब ये पूछा कहाँ कॉन्फ्रेंस हुई थी, क्या हुआ था, सब कुछ, ठीक है। तो next question is prolific Indian painter Maqbool Maqbool Fida Hussain predominantly use which of these animal to depict a lively and free spirit in his painting. ठीक है, तो बच्चे ऐसे बड़े क्वेश्चन देखे ना छोड़ देते हैं कि अरे समझ में नहीं आएगा आगे बढ़ते नहीं। तो देखो कितना इजी सा क्वेश्चन है। जो मकबूल फिदा हुसैन जी थे, ठीक है, जो मकबूल फिदा हुसैन जी थे वो कह रहे हैं अपनी पेंटिंग्स में लाइवली और फ्री स्पिरिट, मतलब जीवन और मुक्त आत्मा के बारे में पेंट करते थे। तो वो किस एनिमल को डिपिक्ट करके, किस एनिमल को मतलब बना के सोच के बनाते थे वो पेंटिंग, ठीक है, एनिमल के बारे में पूछा है तो वो किसको बना के सोचते थे, हॉर्सेस, घोड़ों, जो घोड़े होते थे ना उनको सोच के, ठीक है। अब मकबूल फिदा हुसैन जी के बारे में आ चुका है तो हम इनके बारे में जानते हैं। तो इन्होंने अपना जो पेंटिंग का करियर था वो ज़ोरक से शुरू किया था 1952 में। कहाँ पर है वो, स्विट्ज़रलैंड में। और इनको पद्म भूषण अवार्ड कब मिला, 1973 में। बहुत फेमस हैं, बहुत फेमस पर्सनैलिटी है, इनका आ सकता है कि पद्म भूषण कब मिला, 1973 में मिला। इन्होंने दो नेशनल अवार्ड विनिंग मूवीज़ भी बनाई है, ठीक है, कौन कौन सी, through the eyes of a painter, second है Meenakshi a tale of three cities, ठीक। So the next question is dash was the founder of Lodi dynasty. Lodi dynasty के फाउंडर कौन थे, वो थे बहलोल लोदी जी, ठीक, डी ऑप्शन। अब ये जो हमारी लोदी डायनेस्टी थी वो अफगान की डायनेस्टी थी, ठीक है, जिसने 1451 से 1526 तक दिल्ली सल्तनत पे रूल किया था, ठीक है। और ये हमारी जो लोदी डायनेस्टी है लास्ट डायनेस्टी थी दिल्ली सल्तनत की, ठीक है। अब इसके फाउंडर कौन थे, बहलोल लोदी थे। ये भी आ सकता है कि लास्ट डायनेस्टी कौन थी दिल्ली राजवंश की, वो थी अपनी लोदी डायनेस्टी, ठीक। So the next question is which of the following can not be polarised, कि इनमें से कौन सा पोलराइज नहीं हो सकता, मतलब ध्रुवीकरण कौन सा नहीं हो सकता, वो है sound waves in air, A option, ठीक है। जो जितनी भी सारी लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती है लाइक साउंड, इनका पोलराइजेशन नहीं किया जा सकता क्योंकि इनका जो पार्टिकल का मोशन होता है ना वो एक ही डायमेंशन में होता है, वन डायमेंशन में होता है, इसीलिए इनको पोलराइज नहीं किया जा सकता। लेकिन कैन नॉट आया है, लेकिन अगर आएगा किसको किया जा सकता है, जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं उनको पोलराइज किया जा सकता है, ठीक है। So the next question is the only non metal which is liquid at room temperature. इनमें से कौन सा एक नॉन मेटल है जो रूम टेम्परेचर पे, रूम टेम्परेचर पे होता है, ठीक है, विच इज़ लिक्विड, जो लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे, तो वह है बी ऑप्शन ब्रोमाइन, ठीक है। So the next question is The right of children to free and compulsory education RTE Act, which gives every child age 16 to 14 of fundamental right for education, was assented to in which year? मतलब कह रहे हैं कि जो right of children to free and compulsory education है, आरटीई है, उसमें 6 से 14 साल के बच्चों के लिए कंपलसरी करी थी एजुकेशन देना, तो वो कौन से साल में की थी, मतलब सहमति दी थी कि हर बच्चे को एजुकेशन दी जाए 6 से 14 साल के बच्चे को, ठीक है, वो दी थी 2009 में, सी ऑप्शन, 26 अगस्त 2009 में। कौन से आर्टिकल के अंदर? 21 ए के अंदर, ठीक है। और ये कब शुरू हुई थी, आरटीई एक्ट कब शुरू हुई थी? 1 अप्रैल 2010 से शुरू हुआ था। ये तो एक्ट तो पहले शुरू हो गया होगा, 1 अप्रैल 2010 को शुरू हो गया था। और कि 6 से 14 साल के बच्चे को एजुकेशन दी जाए, उनका फंडामेंटल राइट है, ये कब बोला गया था? 26 अगस्त 2009 को, ठीक। Next question is how many languages have been listed in 8th schedule of the Constitution of India? ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में 8th शेड्यूल में लैंग्वेजेस, कितनी लैंग्वेजेस लिस्टेड हैं, कितनी है? ए ऑप्शन 22 लैंग्वेज। अब देखो इससे पता चल गया 8th शेड्यूल में क्या है, हमारी लैंग्वेजेस हैं, ठीक। अब मैंने बोला था शेड्यूल का मैं अलग बनाऊंगी और विथ, उम, ट्रिक, ठीक है, आपको बहुत हेल्प मिलेगी, तो वो तो डिटेल में बताऊंगी। अभी मैं इसका, उम, सिर्फ ये बता देती हूँ कि 8 शेड्यूल में क्या है, लैंग्वेजेस कितनी दी गई हैं, 22 लैंग्वेजेस हैं, और कौन से आर्टिकल में आता है, 344(1 और 351 में, ठीक। So the next question is the full form of DNA. DNA का फुल फॉर्म क्या है? Deoxyribonucleic acid, C option, ठीक है। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार आता है डीएनए का, इसको तो आप रट लेना, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक। So the next question is the newspaper Crescent was started by the following. जो न्यूज़पेपर क्रीसेंट था वो किसने स्टार्ट किया था? तो हम जान लेते हैं पहले किसने किया था, गाजुला लक-, लक्ष्मी नारू सेट्टी ने, बी ऑप्शन, ठीक है, इन्होंने किया था स्टार्ट, ये याद कर लेना पहले, हाँ ठीक है, गजूला लक्ष्मी नारू चेट्टी ने स्टार्ट किया था, ठीक है। अब इनके बारे में जब आ ही गया तो इनके बारे में जान लेते हैं। इनका जन्म कब हुआ था? 1806 में, और इनकी डेथ कब हुई थी? 1868 में, ठीक है। तो ये जो ये था कि हमारा क्रिसेंट था, ये पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे जिन्होंने मद्रास नेटिव एसोसिएशन की स्थापना की थी, ठीक है। मद्रास में पहला न्यूज़पेपर क्रिसेंट ही शुरू हुआ था, ठीक है। ये भी याद कर लेना कि पहला मद्रास में हुआ था ये, और किसने किया था? गाजुला लक्ष्मी नारू चेट्टी ने किया था, ठीक। So the next question is the Indian National Association was established in 1876 by in, in Calcutta, Calcutta India में, ठीक है। तो जो इंडियन नेशनल एसोसिएशन था 1876 में, अ, उसकी स्थापना हुई थी कैलकाटा में, ठीक है, देखो इसमें साल भी दे दिया, ये भी दे सकता है कि इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी, 1876 में हुई थी। कहाँ हुई थी? कैलकाटा में हुई थी। किसने की थी? आनंद मोहन बोस जी ने, सी ऑप्शन। ठीक है, एंड सुरेंद्रनाथ बैनर्जी ने भी की थी, वो ऑप्शन नहीं है। अगर ये दोनों ऑप्शन होंगे तो आप दोनों ऑप्शन में टिक करना, मतलब ऑप्शन बोथ आ जाएगा, अगर दोनों ऑप्शन होंगे तो बोथ आ जाएगा। ठीक है, कभी-कभी सिर्फ सुरेंद्रनाथ बैनर्जी भी आ सकता है। तो, अ, आनंद मोहन बोस एंड सुरेंद्रनाथ बैनर्जी ने की थी, मिलकर फाउंड किया था इन दोनों ने, ये मिलकर इंडियन नेशनल एसोसिएशन फाउंड किया था 1876 में कैलकाटा में। ठीक है, और लेकिन अब फिर ये 1885 में ये जो ऑर्गेनाइजेशन थी ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ मर्ज हो गई थी। ठीक, So the next question is, as per 2015 revision of the UN World Population Projection, the world population is 2030 is to be projected. मतलब अनुमान, प्रोजेक्टेड मतलब अनुमान लगाया जा सकता है। 2015 के हिसाब से, अ, जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन थी, ठीक है, वो कितनी थी पहले तो 7.3 बिलियन थी, तो वो कह रहे हैं उसके अनुमान से 2030 तक, ठीक है, कितनी वर्ल्ड की पॉपुलेशन हो जाएगी, तो वो हो जाएगी 8.5 बिलियन हो जाएगी। ठीक है, ये 2015 के हिसाब से लगाया गया है उन्होंने। ठीक है, तो इसीलिए 2016 में आया था ये question. The next question is Mount Saint Helens is an active stratovolcano located in. जो सेंट हेलेन, अ, माउंटेन है ये कहाँ लोकेटेड है? यह है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। कहाँ है? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। तो ये जो सेंट माउंट हेलेंस है अपने फेमस मेजर इरेप्शन, मतलब यहाँ विस्फोट के लिए फेमस है ये, ठीक है। और विस्फोट कब हुआ था यहाँ? 18 मई 1980 में हुआ था, इसीलिए इसको एक्टिव स्ट्रेटो वोल्केनो भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ एक बहुत बड़ा मेजर इरेप्शन विस्फोट हुआ था। ठीक है, जो अमेरिका हिस्ट्री में डेडलीस्ट और इकोनॉमिकली डिस्ट्रक्टिव वोल्केनो इवेंट है। यहाँ बहुत लोग मारे गए थे, वो इकोनॉमिकली वीक भी हो गई थी उस टाइम पे। ठीक है, और स्ट्रेटो वोल्केनो क्या होता है, जहाँ बहुत सारी लेयर होती है लावा एंड ट्रेफा की, बहुत सारी लेयर होती है, उसको बोलते हैं स्ट्रेटो वोल्केनो। और, अ, सेंट हेलेंस को बोलते हैं, बहुत बार ये भी बो-, पूछ सकते हैं कि माउंट सेंट हेलेंस को क्या कहते हैं, एक्टिव स्ट्रेटो वोल्केनो, और कहाँ पर है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। ठीक, so the next question is Pietra Dura, Pietra Dura the inlay technique of architecture can be found in which of the monument. देखो ये एक टेक्निक है, पित्र दोरा, पित्रा दोरा एक टेक्निक है, वो कौन से मॉन्यूमेंट्स में बनाई गई है कह रहे हैं, तो कौन से में बनाई गई है, ए ऑप्शन ताजमहल में। ठीक है, तो पित्र दोरा है इसको पार्चिनकारी भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पार्चिनकारी भी बोलते हैं। तो ये जो टेक्निक है पहली बार यूज़ हुई थी सिक्सटीन सेंचुरी में, रोम ने, अ, डेवलप की थी बाय फ्लोरेंस। ठीक है, और ये ताजमहल किसने बनाया था, मुगल एम्परर ने बनाया था। ठीक है, अ, मुगल एम्परर शाहजहाँ ने बनाया था आगरा में 1631 से 1648 के बीच में। ठीक है, अब देखो ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो ताजमहल है वो किस टेक्निक पे बनाया गया है, पितृदोरा पे बनाया गया है। ठीक है, तो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, और किसने बनाया है, ठीक है, ये बनाया गया है Rome develop by Florence Italy.
So the next question is which of the following will show Tyndall effect. इनमें से कौन सा टिंडल इफेक्ट शो करता है? A option milk, milk and starch solution, ठीक है, अगर स्टार्च सॉल्यूशन भी होता तो आप दोनों ऑप्शन लगाते हैं, milk and starch solution show Tyndall effect, ठीक। So the next question is in order to make a bill into a law it is required to pass through. किसी भी बिल को लॉ बनाने के लिए किसके द्वारा पास करना चाहिए? दोनों, दोनों हाउसेस के द्वारा, बोथ लोकसभा एंड राज्यसभा। किसी भी बिल का एक ड्राफ्ट पहले तैयार किया जाता है, ड्राफ्ट या बिल जो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस द्वारा पास किया जाता है, फिर प्रेसिडेंट की सहमति से वो लॉ बन जाता है, ठीक। So the next question is with which of the following world leader Prime Minister Narendra Modi held a second informal summit and delegation level talk in Mal-, Mamallapuram, Tamil Nadu in October 2019? ठीक है, अब देखो ये इतना बड़ा क्वेश्चन है, बच्चों ने क्वेश्चन छोड़ देंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन सिंपल है, बस ये है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने सेकंड इनफॉर्मल समिट किसके साथ रखी थी, ठीक है, किस प्रेसिडेंट के साथ रखी थी, आ, वो भी ममल्लापुरम तमिलनाडु के बारे में डिस्कस करने के लिए, वो रखी थी जिनपिंग के साथ, जाई जिनपिंग के साथ, जो प्रेसिडेंट है चाइना के, इनके साथ मीटिंग रखी गई थी। कब? अक्टूबर 2019 में रखी गई थी, ममल्लापुरम के, ममल्लापुरम में रखी गई थी, ठीक है, और तमिल, जो तमिलनाडु में है। तो ये फोक-, मेनली ये मीटिंग जो किस में फोकस हुई थी, रीजनल एंड इंटरनेशनल इश्यूज में फोकस हुई थी। Also focus on finding way to maintain peace, ठीक है, कि हम कैसे इंडो चाइना बॉर्डर पे पीस फाइंड कर सकते हैं, ठीक। तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है एक तरफ से। So next question is which one of the following king use title Samrat, ठीक है, इनमें से कौन सा राजा है जो सम्राट का टाइटल लेके चलते थे, वो कौन है? Vakataka Praveen Sen first, D option, Vakataka Praveen Sen first, ठीक है। तो जो ये प्रवीण सेन है वाकाटक डायनेस्टी के फाउंडर भी थे, ठीक है। वाकाटक अपनी एक डायनेस्टी है, ये जो वाकाटक है ये एक अपनी डायनेस्टी है, और प्रवीण सेन जो थे ये इसके फाउंडर थे, वो सम्राट कहलाने वाले एकमात्र और पहले वाकाटक रूलर थे। ये भी आ सकता है कि एकमात्र, ओनली, पहले फर्स्ट एंड ओनली रूलर कौन थे सम्राट कहलाने वाले, वो थे प्रवीण सेन। और कहाँ के थे? वाकाटक डायनेस्टी के थे। और वाकाटक की डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? वो भी प्रवीण सेन थे, ठीक। तो the, uh, next question is where was the first general post office in India? पहला पोस्ट ऑफिस इंडिया में कहाँ खोला गया? कहाँ खोला गया? कोलकाता में, ठीक। So the next question is Sir Thomas Roe came an official ambassador from King James one of England to which Mughal, uh, emperor court? मतलब जो, uh, सर थॉमस थेम्स थे, uh, जो सर जॉम थॉमस रोय थे वो ऑफिशियल एम्बेसडर थे, ठीक है। वो कौन से मुगल एम्पायर के कोर्ट से आए हुए थे, कहाँ के उससे आए थे? जहांगीर के आए थे, ठीक है। जो सर थॉमस रो थे ने सोलह सौ पंद्रह में किंग्स जेम्स वन के एम्बेसडर के रूप में एम्पेरर जहांगीर के द्वारा विजिट किया था, ठीक है। तो कहाँ के थे वो? जहांगीर के मुगल एम्पेरर कोर्ट में आए थे, ठीक है। What is C twelve H twenty two O eleven also known as? C twelve H twenty two O eleven किसका केमिकल फॉर्मूला है? बी ऑप्शन शुगर का। किसका है? शुगर का, ठीक है। सॉल्ट का क्या है? N A C L, sodium chloride. Sand का क्या है? S I O two, silicon dioxide, क्योंकि silica is found in nature as sand, ठीक है। सिलिका जो नेचर में फाउंड होता है सैंड के रूप में होता है, ठीक। So the next question is who presided over a conference of nationalist delegates at Surat in December nineteen zero seven? जो सूरत में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, सूरत में देखो, सूरत में हुई थी, कब हुई थी? उन्नीस सौ सात में हुई थी, ठीक है। उस कॉन्फ्रेंस को किसने प्रेसिडेंट किया था, मतलब कौन उसके हेड थे? श्री औरबिंदु, बी ऑप्शन, ठीक है। अब औरबिंदु के बारे में आ गया है तो इनके बारे में जान लेते हैं। इनका जन्म फिफ्टीन अगस्त एटीन सेवेंटी टू में हुआ था, कैलकाटा में हुआ था, ठीक है। और इस जो ये कॉन्फ्रेंस हुई थी सूरत सेशन, इसको सूरत सेशन भी बोलते हैं, तो इसमें Congress split into extremist and moderates के बीच में, ठीक है। तो जो इस कॉन्फ्रेंस में बात हुई थी वो कांग्रेस को स्प्लिट करने की बात हुई थी और स्प्लिट हो भी गई थी एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स के बीच में। और कब हुई थी? दिसंबर उन्नीस सौ सात में हुई थी ये कॉन्फ्रेंस। और किसने हेड किया था? श्री औरबिंदु जी ने किया था, ठीक। So the next question is whose invention led to the development of polio vaccine, ठीक है। किसके इन्वेंशन ने पोलियो वैक्सीन को डेवलप किया? किसने किया था? डॉक्टर जॉन्स साल्क ने, B option, doctor Jones Salk and Albert Bruce ने भी, ठीक है। एल्बर्ट ब्रूस भी आ सकता है कभी नाम, और या तो फिर सिर्फ एल्बर्ट ब्रूस आएगा उस पर भी टिक कर सकते हैं, ठीक। अब बाकी ऑप्शंस में आते हैं। बाकी ऑप्शंस क्या है? एन एस हैकल, इन्होंने क्या किया था? इन्होंने, उम, कोई कॉइन टर्म्स के बारे में बताया था, जैसे फाइलम, इकोलॉजी, इनको डिस्कवर किया था, ठीक है। लाइनस पॉलिंग ने क्या किया था? ये क्वांटम केमिस्ट्री के फाउंडर थे, ठीक है। रॉबर्ट वेलबर्ग जो थे वो, वो जीन ऑफ कैंसर के इन्वेंटर थे, ठीक। So the next question is who is the father of utilitarian school of thought, ठीक है। तो यूटिलिटेरियन स्कूल ऑफ थॉट के फादर कौन थे? वो थे बेंथम, ठीक है। जेरेमी, जेरेमी बेंथम, इनका पूरा नाम है जेरेमी बेंथम, इंग्लैंड के थे ये, ठीक है। अब जो यूटिलिटेरियनिज्म है ये इसके फादर थे, ये एक मॉरल थ्योरी है जो तर्क देती है कि किसी भी एक्शन या काम को सही गलत उस हद तक जज कर सकते हैं, मतलब आंका जाया जा सकता है जिस हद तक वो ह्यूमन वेलबींग या उसकी उपयोगिता को बढ़ाते या घटाते हैं। मतलब एक हैप्पीनेस का जरिया है, ये नहीं कि अगर किसी ने कुछ गलत कर रखा तो उसको मार दो, नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। उस हद तक जज किया जा सकता है जब तक कि वो सही है या उस इंसान को कोई हार्म ना पहुँचे, कुछ गलत ना पहुँचे, ठीक है। तो ये एक हैप्पीनेस का जरिया है। इसको किसने, इसके फादर कौन थे? वो थे जेरेमी बेंथम जी थे, ठीक।
तो the next question is who remark success come to those who dare, मतलब एक स्लोगन है ये, मैंने प्रीवियस एक, अ, प्रीवियस वीडियो में भी दिया हुआ है एक स्लोगन, ठीक है, वो भी देखिएगा आप। तो ये स्लोगन्स के क्वेश्चंस भी आते हैं। तो यह है कि success come to those who dare, सफलता उन्हीं को मिलती है जो हिम्मत करते हैं। किसने बोला था? जवाहरलाल नेहरू जी ने, ठीक। So the next question is a person with blood group O can receive blood from a person with blood group. जो ब्लड ग्रुप ओ है वो किससे ब्लड रिसीव कर सकता है, कौन से ब्लड ग्रुप से? ओनली ओ से, ठीक। जो ओ होता है वो antibodies A and B contain करता है, contain both antibodies A and B, but इसमें कोई भी एंटीजेंस नहीं होते। Thus it is a universal donor. ये यूनिवर्सल डोनर है, ये किसी को भी ब्लड दे सकता है लेकिन ले सिर्फ ओ से सकता है। और यूनिवर्सल रेसिपिएंट कौन है? ए बी है। कौन है? ए बी है, ठीक है। मतलब किसी का भी ब्लड ले सकता है, ए का, बी का, ओ का, ए बी का, किसी का भी ले सकता है। यूनिवर्सल रेसिपिएंट ए बी और universal donor O. So the next question is the Mahabodhi temple complex which is one of the four holy sites related to life of Lord Buddha is located in. जो महाबोधि मंदिर है, ठीक है, वो किसकी लाइफ से रिलेटेड है, पहले तो ये जान लीजिए, लॉर्ड बुद्धा की, ठीक है। अब लॉर्ड बुद्धा की लाइफ से ना चार होली साइट्स रिलेटेड है, ठीक है। तो ए होली साइट के बारे में दे दिया है, महाबोधि टेम्पल के बारे में पूछा ये कहाँ है, बिहार में है, ठीक। अब है next question, arrange the following event during British rule in chronological order. अब ब्रिटिश रूल में ये इवेंट्स हुए थे, इनको सही ऑर्डर में लगाना है, ठीक है। तो पहले मैं बता देती हूँ, आप, आप बताना मुझे कि क्या सही ऑर्डर होगा, ठीक है। अ, दांडी मार्च, दांडी मार्च कब हुआ था? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ इकतीस में, ठीक है। साइमन कमीशन कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्ताईस में, ठीक है। पूना पैक्ट कब हुआ था? उन्नीस सौ बत्तीस में, ठीक है। गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? उन्नीस सौ इकतीस, बता दिया मैंने, उन्नीस सौ इकतीस में। दांडी मार्च उन्नीस सौ तीस में हुआ था, उन्नीस सौ इकतीस में, ठीक है। अब देखो गा-, दांडी मार्च कब हुआ था? उन्नीस सौ तीस में, ठीक है। साइमन कमीशन कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्ताईस में। पूना पैक्ट कब हुआ था? उन्नीस सौ बत्तीस में। गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? उन्नीस सौ इकतीस में। तो इसका ऑप्शन क्या हो गया? B A D C. B A D C कहाँ पर है? B A D C, B option, ठीक है, बी ए डी सी, ठीक। So the next question is amoeba, paramecium and bacteria undergo. जो अमीबा है, पैरामीशियम है, बैक्टीरिया है, ये किसके अंडर जाते हैं? वो जाते हैं बाइनरी फिशन के।
ठीक है, पेरेंट ऑर्गेनिज्म जो दो नए ऑर्गेनिजम्स में टूट जाते हैं उसको बाइनरी फिशन बोलते हैं। तो अमीबा, पैरामीशियम एंड बैक्टीरिया इसके अंदर जाते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर कौन जाते हैं? Animals, fungi and plants. Multifission के अंदर कौन से जाते हैं? स्पोरोजॉन्स, एल्गी। बडिंग के अंदर कौन जाते हैं? हाइड्रा एंड यीस्ट। ठीक, so the next question is who was the founder of first search engine call Archie. देखो फर्स्ट, इससे भी पता चल गया जो फर्स्ट सर्च इंजन है उसका नाम क्या है? आर्ची है। ठीक है, अब इसके फाउंडर कौन है? एलन एमटेज। कौन है? सी ऑप्शन एलन एमटेज है।